नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका News Store24 में। तो आज हम बात करने वाले हैं वैक्सीन पॉलिसी के बारे में। मजबूरी या जरूरी, PM Modi ने क्यों बदल दी अपनी वैक्सीन पॉलिसी। सोमवार को यह निर्णय लिया गया कि राज्यों के पास वैक्सीनेशन से जुड़ा 25% काम उनकी जिम्मेदारी भी भारत सरकार उठाएगी। ये व्यवस्था आने वाले दो हफ्तों में लागू की जाए। पीएम का ये बड़ा ऐलान केंद्र सरकार की वैक्सीन नीति पर वो यू-टर्न है जो इस वक्त बहुत जरूरी भी था और सरकार के लिए मजबूरी भी था। तो दोस्तों, इस बारे में पूरी जानकारी लेने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और क्लिक करें बेल आइकन पर। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार की शाम देश के नाम संबोधन किया। इस दौरान उन्होंने देश में लागू वैक्सीन नीति में बदलाव किया। उन्होंने वैक्सीन नीति फिर से बदलकर पहले जैसी कर दी। इसमें अब फिर से वही होगा कि वैक्सीन की पूरी खरीद केंद्र ही करेगा और राज्यों का काम सिर्फ टीकाकरण का होगा। राज्यों को अब वैक्सीन की खरीद नहीं करनी होगी, जो उनके लिए बहुत टेढ़ा काम हो गया था। इस पर खूब राजनीति भी हो रही थी। सोमवार को ये निर्णय लिया गया कि राज्यों के पास वैक्सीनेशन से जुड़ा 25% काम था, उसकी जिम्मेदारी भी भारत सरकार उठाएगी। ये व्यवस्था आने वाले दो हफ्तों में लागू की जाए। सुप्रीम कोर्ट ने अख्तियार किया था कड़ा रुख। पीएम का ये बड़ा ऐलान है। केंद्र सरकार की वैक्सीन नीति पर वो यू-टर्न है जो इस वक्त बहुत जरूरी भी था और सरकार के लिए मजबूरी भी था, क्योंकि वैक्सीन की खरीद पर राज्य हाथ खड़े कर चुके हैं। वो लगातार कह रहे थे कि वैक्सीन केंद्र ही खरीदे और इसे राज्यों में बांटे। उधर सुप्रीम कोर्ट ने सवाल उठा दिए थे कि वैक्सीन नीति पहली नजर में मनमानी और तर्कहीन लगती है और अदालतें इस पर मूक दर्शक नहीं हो सकती, क्योंकि किसी को मुफ्त टीका मिल रहा है तो किसी को भुगतान करना पड़ रहा है। वैक्सीन की एक कीमत नहीं है। 18 प्लस का टीकाकरण राज्यों के भरोसे क्यों छोड़ दिया गया? कई हफ्ते से इन सवालों ने इस पर सियासत और बड़े टकराव के बीच आखिरकार प्रधानमंत्री सामने आए और साफ कर दिया है कि वैक्सीन पर अपनी पुरानी नीति ही चलेगी। 21 जून से देश के हर राज्य में 18 साल के लिए भारत सरकार राज्यों को मुफ्त वैक्सीन देगी। 75% हिस्सा खुद को खरीद कर राज्यों को मुफ्त देगी। किसी भी राज्य सरकार को वैक्सीन पर कुछ भी खर्च करना नहीं होगा। केंद्र सरकार उठाएगी खर्चा। अब वैक्सीन की खरीद केंद्र के ही हवाले होगी, खर्च भी केंद्र सरकार ही उठाएगी। हालांकि 25% हिस्सा प्राइवेट अस्पतालों को मिलता रहेगा, लेकिन वो भी एक डोज की निर्धारित कीमत से डेढ़ सौ रुपये एक्स्ट्रा ही ले सकेंगे। प्राइवेट अस्पताल निर्धारित कीमत के बाद एक डोज पर डेढ़ सौ रुपये ही सर्विस चार्ज ले सकेंगे। इसकी निगरानी राज्य सरकारों के पास रहेगी। अब राज्यों को वैक्सीन की खरीद और खर्च पर नहीं, सिर्फ टीकाकरण पर ध्यान देना होगा। अप्रैल तक यही नीति चल भी रही थी, लेकिन ये नीति बाद में बदल दी गई थी। तो इसमें एक बड़ी गलती राज्यों की भी थी। राज्यों के बदले सुर 16 जनवरी से अप्रैल तक वैक्सीनेशन कार्यक्रम केंद्र की देखरेख में चला। देश आगे बढ़ रहा था। इस बीच राज्यों ने कहा कि वैक्सीन का काम राज्य करे। 1 मई से राज्यों को 25% काम दिया गया। उन्हें पूरा करने के प्रयास किए। इतने बड़े काम में किस तरह की कठिनाई आती है ये भी पता हो गया। मई में दो हफ्ते बाद कुछ राज्य कहने लगे कि पहले वाली व्यवस्था अच्छी थी। फिर कई राज्यों ने कहा कि वैक्सीन के काम राज्यों पर छोड़ा जाए। जो इसकी वकालत करते थे उनके विचार बदल गए कि वैक्सीन की खुद से खरीद आसान नहीं, और केंद्र को भी समझ में आ गया कि कोई भी टकराव मिशन वैक्सीन का ब्रेकर बनेगा। इसलिए इस टकराव का अंत करना भी जरूरी था। हर राज्यों को कुछ हफ्ते पहले ही बता दिया जाएगा कि कितनी डोज मिलेगी। वाद विवाद, छींटकशी ऐसे मामलों में राजनीति नहीं होनी चाहिए। ये बात सबको समझनी होगी कि वैक्सीन जैसे मुद्दे पर राजनीति नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये मुद्दा नहीं देश का मिशन है, जिसमें जल्द से जल्द हर हाल में सबको टीका लगवाना सब सरकारों की जिम्मेदारी है। प्राइवेट अस्पतालों में वैक्सीन की मनमानी कीमत पर कंट्रोल। पीएम के इस बड़े फैसले के बाद एक बात यह भी है कि प्राइवेट अस्पतालों में वैक्सीन की मनमानी कीमत पर कंट्रोल होगा, क्योंकि पीएम ने कहा है कि खरीद की निर्धारित कीमत के बाद प्राइवेट अस्पताल प्रति डोज डेढ़ सौ रुपये ही एक्स्ट्रा सर्विस चार्ज के तौर पर ले सकते हैं। वैक्सीन कंपनियों से केंद्र को कोविशील्ड एक डोज डेढ़ सौ रुपये में मिल रही है, जबकि राज्यों को तीन सौ रुपये में और प्राइवेट अस्पतालों को छह सौ रुपये में मिल रही है। कोवैक्सीन की एक डोज केंद्र को डेढ़ सौ रुपये की, जबकि राज्यों को चार सौ रुपये की और प्राइवेट अस्पतालों को बारह सौ रुपये की मिलती है। लेकिन प्राइवेट अस्पतालों में एक टीके की अधिकतम कीमत तय नहीं है। कहीं कोविशील्ड आठ सौ रुपये में लगती है तो कहीं उसी कोविशील्ड का एक टीका अठारह सौ रुपये में भी लग रहा था। कहीं कहीं दो से तीन गुना कीमत ली जा रही है। कोवैक्सीन पर भी यही हाल है, जो कोविशील्ड से भी महंगी है, लेकिन अब वैक्सीन के बेस प्राइस से डेढ़ सौ रुपये ज़्यादा ही लिए जा सकते हैं। कोवैक्सीन अधिकतम तेरह सौ पचास रुपये और कोविशील्ड अधिकतम साढ़े सात सौ रुपये में ही लगाई जाएगी, इससे ज़्यादा पैसे नहीं लिए जा सकते। तो दोस्तों, इस वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो और भविष्य में ऐसी जानकारी प्राप्त करने के लिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।